नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं संसद में आज, मैं हूं प्रीति सिंह। आइए शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। कोरोना महामारी के मद्देनजर विशेष इंतजाम के साथ अब से कुछ देर में होगी संसद के मानसून सत्र की शुरुआत। आज सुबह नौ बजे Lok Sabha और दोपहर तीन बजे शुरू होगी Rajya Sabha की कार्यवाही। सत्र के लिए अध्यादेशों को प्रतिस्थापित करने वाले ग्यारह विधेयक समेत प्राथमिकता सूची में तेईस नए विधेयक। प्रधानमंत्री ने कहा, सत्र के दौरान होंगे कई महत्वपूर्ण फैसले। Rajya Sabha उपसभापति पद का चुनाव आज। एनडीए उम्मीदवार हरिवंश के मुकाबले आरजेडी सांसद मनोज कुमार झा यूपीए उम्मीदवार। सभापति एम वेंकैया नायडू नवनिर्वाचित सांसदों को दिलाएंगे सदस्यता की शपथ। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और मशहूर शास्त्रीय गायक पंडित जसराज समेत दिवंगत सदस्यों और पूर्व सदस्यों को दोनों सदनों में दी जाएगी श्रद्धांजलि। दोनों सदनों के आज के एजेंडे में अहम विधायी कामकाज। Lok Sabha में आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020 समेत आठ और Rajya Sabha में महामारी रोग संशोधन विधेयक 2020 समेत चार नए विधेयक किए जाएंगे पेश। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन दोनों सदनों में कोरोना महामारी और इसके लिए उठाए गए कदमों के बारे में देंगे बयान। कोरोना महामारी के मद्देनजर विशेष इंतजाम के साथ संसद के मानसून सत्र की आज से शुरुआत हो रही है। सत्रहवीं Lok Sabha का चौथा सत्र और Rajya Sabha का दो सौ बावनवां सत्र एक अक्टूबर तक चलेगा। 18 दिन के इस सत्र में कुल 18 बैठकें होंगी। इस दौरान सभी शनिवार और रविवार कार्य दिवस होंगे। मानसून सत्र के दौरान कुल सैंतालीस विषय कार्यसूची के लिए तय किए गए हैं। इनमें 45 विधेयक और दो वित्तीय विषय शामिल हैं। COVID-19 महामारी के बीच संसद का ये पहला सत्र है, इसलिए संसद सत्र के दौरान COVID-19 के दिशा निर्देशों के तहत सुरक्षा के सभी प्रबंध किए गए हैं। संसद के हर सदन में प्रतिदिन चार घंटे के सत्र होंगे। सत्र में शून्यकाल के दौरान अतारांकित प्रश्नों को सदन के पटल पर रखा जाएगा। सांसदों की उपस्थिति के पंजीकरण के लिए मोबाइल ऐप की शुरुआत की गई है। और संसद के मानसून सत्र की शुरुआत से पहले संसद परिसर पहुंचने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा, ये सुनते हैं।
एक विशिष्ट वातावरण में संसद का आज प्रारंभ हो रहा है।
कोरोना भी है, कर्तव्य भी है और सभी सांसदों ने कर्तव्य का रास्ता चुना है। मैं सभी सांसदों को इस पहल के लिए बधाई देता हूं, अभिनंदन करता हूं और धन्यवाद भी करता हूं। बजट सत्र समय से पहले ही रोकना पड़ा था। इस बार भी दिन में दो बार, एक बार Rajya Sabha, एक बार Lok Sabha, समय भी बदलना पड़ा है। सैटरडे संडे भी इस बार कैंसिल कर दिया गया है। लेकिन सभी सदस्यों ने इस बात को भी स्वीकार किया है, स्वागत किया है और कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ने का फैसला किया है। इस सत्र में कई महत्वपूर्ण निर्णय होंगे, अनेक विषयों पर चर्चा होगी और हम सबका अनुभव है कि Lok Sabha में जितनी ज्यादा चर्चा होती है, जितनी गहन चर्चा होती है, जितनी विविधताओं से भरी चर्चा होती है, उतना सदन को भी, विषय वस्तु को भी और देश को भी बहुत लाभ होता है।
बात आज के एजेंडे की करें तो दोनों सदनों के आज के एजेंडे में अहम विधायी कामकाज शामिल है। Rajya Sabha में आज नवनिर्वाचित सांसदों को सदस्यता की शपथ दिलाई जाएगी। इसके अलावा पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और मशहूर शास्त्रीय गायक पंडित जसराज समेत दिवंगत सदस्यों और पूर्व सदस्यों को दोनों सदनों में श्रद्धांजलि भी दी जाएगी। साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन दोनों सदनों में कोरोना महामारी और इसके लिए सरकार की ओर से उठाए गए कदमों के बारे में बयान भी देंगे। Rajya Sabha के आज की कार्यसूची में छह अहम विधेयक शामिल हैं। उच्च सदन से आज चार विधेयक पेश किए जाएंगे और दो विधेयक विचार और पारित किए जाने के लिए हैं। पेश किए जाने वाले विधेयकों में मंत्रियों के संबलमों और भत्तों संबंधित संशोधन विधेयक 2020, महामारी रोग संशोधन विधेयक 2020, केंद्रीय होम्योपैथी परिषद संशोधन विधेयक 2020, भारतीय केंद्रीय चिकित्सा परिषद संशोधन विधेयक 2020 शामिल हैं। इसके अलावा वायुयान संशोधन विधेयक 2020 और आयुर्वेद शिक्षण और अनुसंधान संस्थान विधेयक 2020 विचार और पारित किए जाने के लिए कार्यसूची में शामिल हैं।
Lok Sabha की बात करें तो सदन में आज आठ नए विधेयक पेश किए जाएंगे। इनमें संसद सदस्य वेतन भत्ता और पेंशन संशोधन विधेयक 2020, आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020, समर्थित प्रजनन प्रौद्योगिकी विनियमन विधेयक 2020, अर्हित वित्तीय संविदा द्विपक्षीय नेटिंग विधेयक 2020, कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक 2020, कृषक सशक्तिकरण और संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक 2020, फैक्टरिंग विनियमन संशोधन विधेयक 2020, बैंक कार्य विनियमन संशोधन विधेयक 2020 शामिल है। बैंक कार्य विनियमन संशोधन विधेयक 2020, 2020 का विधेयक संख्यांक छप्पन वापस लिए जाने पर ही बैंक कार्य विनियमन संशोधन विधेयक 2020 पेश किया जाएगा। इसके अलावा राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2020 और राष्ट्रीय भारतीय आयुर्विज्ञान प्रणाली आयोग विधेयक 2020 विचार और पारित किए जाने के लिए Lok Sabha के एजेंडे में शामिल है। नवविक्रम सिंह हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े हैं, फिलहाल उनका रुख करेंगे। नवविक्रम, हम जानते हैं कोरोना संकट के बीच मानसून सत्र की आज से शुरुआत हो रही है और जिस तरह से प्रधानमंत्री ने भी कुछ देर पहले कहा कि सभी एहतियात का ध्यान रखते हुए ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादकता इस सत्र में हो, इसकी उम्मीद है। सरकार चर्चा के लिए तैयार है हर मुद्दे पर। आ, कैसे समझा जाए इसकी अहमियत इस सत्र की फिलहाल?
प्रीति, अगर देखा जाए प्रधानमंत्री के बयान में एक बहुत खास बात है जब उन्होंने कहा कि जो भारतीय संसद यानी संसद के जितने भी सदस्य हैं वो यहाँ से संदेश देंगे, जितने भी जवान हैं जो सीमा पर तैनात हैं उनके लिए जो एकजुटता में पूरा देश खड़ा है और उसके प्रतिनिधि यहाँ भारतीय संसद से जब संदेश देंगे तो ये एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि सीमा पर तनाव हम देख देख रहे हैं कि बीते दिनों एलएसी या फिर एलओसी की बात करें तो सीमा पर तनाव की खबरें लगातार आई हैं और ऐसे में संसद की तरफ से संदेश दिया जाना एक तरह से उनके मनोबल को और बढ़ाएगा। प्रधानमंत्री का ये कहना कि कि पूरा सदन, हर सदस्य से उन्होंने अपील की है कि चाहे वो किसी भी राजनीतिक विचारधारा से ताल्लुक रखते हों, उन्हें वो जब एकजुटता का प्रदर्शन करेंगे कि हम उन जवानों के पीछे हैं। उन्होंने कहा कि जब अभी जल्द ही बर्फबारी शुरू होगी, आपको पता है कि हमारे जवान सियाचिन से लेकर बहुत कई ऐसे इलाके हैं जहां कठिन परिस्थितियां हैं, उन विषम परिस्थितियों में लगातार अपनी ड्यूटी कर रहे हैं और उनके लिए संदेश देना एक बहुत अहम बात है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
साथ ही अगर विधेयकों की बात करें तो प्रीति जी, जी प्रीति।
तमाम अहम विधेयक एजेंडे में शामिल हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल नवविक्रम आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और उस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए। और इसी के साथ फिलहाल संसद में आज भी इतना ही। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, आप बने रहिए Rajya Sabha TV के साथ।